Hello Friends, Welcome to My Tech Support Channel Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jio Prime Membership को लेकर Friends, कई लोगों ने क्या-क्या है अपनी Jio Prime Membership को 1 year के लिए Extend कर लिया है, तो कई लोग अभी भी परिशान है इसको 1 year Extend करने के लिए जैसा कि Friends, आपको पताई होगा 31 मार्च को Jio Prime Membership सबी लोगों की खत्म हो चुकी है लेकिन हम इसको 1 year के लिए फिरी में Extend कर सकते हैं लेकिन कई सारे लोगों के फोन में बहुत प्रॉब्लम आ रहे हैं और इसको वो Extend नहीं कर पा रहे हैं तो आज हम इसका solution बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप 1 year के लिए अपनी Jio Prime Membership को Extend कर सकते हैं तो यह सब जानने के लिए देखना होगा आपको इस वीडियो को लाश तक So friends मैं आपको 2 method ऐसे बताने बाला हूँ जिसकी मदद से आप अपनी Jio Prime Membership को 1 year के लिए बिल्कुल free में exchange कर सकते हैं Friends अगर आपके MyJio application में 1 year exchange का option नहीं आ रहा है तो इसके लिए आपको सबसे जो first method है वो आपको जाना हुआ play store पे और अपनी MyJio application को update करना हुआ latest version में तो simple यहां से play store पे जलते हैं और यहां पर अपनी MyJio application को हम update कर लेते हैं अगर Friends आपने पहले से ही अपनी MyJio application को update किया हुआ है और फिर भी अगर आपके MyJio application में 1 year exchange का option नहीं आ रहा है तो second method जो है वो यह है Friends आपको जाना होगा अपने phone की setting में और यहां से जाना होगा application में इसके बाद जाना होगा आपको application manager में और यहां पर हम search कर लेते हैं अपनी MyJio application को तो यह है हमारी MyJio application इसके click करते हैं और इसका जो catches data है तो इसको यहां से clear कर देते हैं और इसके बाद इसको force stop कर देते हैं तो simple friends यहां पर हमारा पहला method था हमारी MyJio application को update करना और second method है वो हमारी MyJio application के catches data को clear करना तो दोरों ही step मैं कर चुका हूँ तो इसके बाद हम अपनी MyJio application को open करेंगे और यहां से इसको next next कर देते हैं इसके बाद done कर देते हैं और इसके बाद आपके up side में one year extend का option आ जाएगा मेरे mobile phone में इसलिए option नहीं आ रहा है क्योंकि मैं इसको कल ही extend कर चुका हूँ तो चली मैं आपको दिखा देता हूँ मैं फिलाल इसको extend कर चुका हूँ My plans में चलते हैं और आप यहां पर देख सकते हैं मेरी one year prime membership extend की request है वो पड़ी हुई है तो simple अगर आपने पहले से कोई request नहीं की है तो आपके phone में वो option आपको उपर ही नजर आएगा simple उसपे click करना है get it now उपर click करना है उसके बाद आपको proceed करना होगा और इसको confirm करना होगा तो आपका one year geo prime membership extend हो जाएगी आशा करता हूं friends सी वीडियो आपको पसंद आयोगा friends अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो please वीडियो को like share जरू करें और नई वीडियो के लिए आप हमारी चैनल को subscribe भी कर सकते हैं तो मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए thank you friends